भारत में आयुर्वेद के इलाज के बाद केन्या की पूर्व प्रधानमंत्री रैला ओडिंगा की बेटी रोजमेरी ने कहा है कि वो आयुर्वेद को अपने देश केन्या लेकर जाएंगी, क्योंकि इससे लाखों लोगों को नई जिंदगी मिलेगी। रोजमेरी ने तारीफ करते हुए कहा कि आयुर्वेद एक पारंपरिक उपचार प्रणाली है जिसकी जड़ें भारत में हैं। उन्होंने कहा कि पहले मैं देख नहीं सकती थी, अब मैं देख सकती हूँ। मेरे इलाज का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री ने हमारे देशों के बीच अच्छे रिश्तों को दिखाया है। मैं आयुर्वेद को अपने देश ले जाऊंगी, ये लाखों लोगों की मदद कर सकता है। यही नहीं, समाचार एजेंसी एएनआई से बात करते हुए रोजमेरी ने कहा कि वो साल 2019 में अपनी आंखों की रोशनी वापस पाने के लिए आयुर्वेद उपचार के लिए ही भारत आई थी। बताते चलें कि रोजमेरी का ये बयान वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के एक दिन पहले गुजरात के जामनगर में अपना global centre for traditional medicine यानी जीसीटीएम शुरू करने की पृष्ठभूमि में आया है। WHO के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयसस ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जीसीटीएम की बुनियाद रखी थी। गुजरात में WHO centre का मकसद प्राचीन प्रथाओं को आधुनिक विज्ञान के साथ मिलाकर आयुर्वेद को बढ़ाना है। मालूम हो कि दुनिया भर में पारंपरिक चिकित्सा के लिए भारत पहला और इकलौता सेंटर है। साथ ही बता दें कि केन्या के पूर्व पीएम रैला ओडिंगा भी आयुर्वेद की तारीफ कर चुके हैं और आयुर्वेद को अपने देश में ले जाने के अपने इरादे के बारे में बता चुके हैं। फरवरी में उन्होंने पीएम मोदी के साथ केन्या में उसी अस्पताल की एक ब्रांच खोलने पर बात की थी, जहां उनकी बेटी का इलाज हुआ था। एएनआई की खबर के मुताबिक ओडिंगा ने सुझाव दिया था कि वो केन्या के नैरोबी में एक ब्रांच खोलें और वो इस सेंटर की स्थापना के लिए प्रधानमंत्री के साथ काम करने जा रहे हैं। दृढ़ल ओडिंगा की बेटी रोजमेरी का इलाज केरल के श्रीधरियम आयुर्वेदिक नेत्र अस्पताल और अनुसंधान केंद्र में हुआ था। गौरतलब है कि 2017 में ब्रेन ट्यूमर का पता चलने के बाद ओडिंगा की बेटी की नैरोबी में सर्जरी हुई थी, लेकिन ऑपरेशन के बाद रोजमेरी ने आंखों की रोशनी खो दी। फिर उन्होंने 2019 में भारत की यात्रा की और केरल के कूथट्टुकुलम में श्रीधरियम आयुर्वेदिक नेत्र अस्पताल में इलाज कराया, जिसके बाद उनकी आंखों की रोशनी वापस आ गई। ऐसी ही ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।